दोस्तों, Surya grahan 2020 में इस समय लगेगा और जानिए सूतक काल का समय। पूरे 500 साल बाद बना है ऐसा Surya grahan. होगा अद्भुत संयोग। गर्भवती महिला भूल कर भी ना करे ये काम, आपके बच्चे पर कष्ट आ सकते हैं। ऐसे में शादीशुदा जोड़े पांच काम तो कतई ना करें, आपकी स्थिति खराब हो सकती है। दोस्तों, 21 जून को Surya grahan लगने वाला है। धार्मिक दृष्टि से ये Surya grahan काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। ये Surya grahan भारतीय समय के अनुसार सुबह 9 बजे के बाद से शुरू होकर तीन बजकर चार मिनट तक रहेगा। इसके लिए सूतक काल 20 जून की रात यानी शनिवार को 10 बजे से शुरू हो जाएगा। आपको बता दें, इस Surya grahan के समय ग्रह और नक्षत्रों का ऐसा संयोग बनने जा रहा है जो पिछले 500 सालों में नहीं बना। ऐसे में खास तौर से Surya grahan पर गर्भवती महिला के लिए ये पांच बातें बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती हैं। ये Surya grahan कोई मामूली Surya grahan नहीं है। साथ ही साथ पति पत्नी को भी पांच बातों का ख्याल रखना चाहिए, नहीं तो परिणाम बड़े भयंकर हो सकते हैं। ऐसे में शास्त्र आपको सबसे बड़ा पापी कहेगा। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, गर्भवती महिलाओं के लिए ये Surya grahan सबसे घातक और अब तक का सबसे पीड़ित करने वाला माना गया है। ऐसे में जरा सी गलती आपके पेट में पल रहे बच्चे को भारी नुकसान पहुंचाने के लिए काफी है। इसीलिए गर्भवती महिला को ग्रहण के दौरान सोना, खाना पकाना और सजना संवरना या सब्जी काटना, कपड़े सीना आदि से बचना चाहिए। ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर कभी नहीं निकलना चाहिए, खासकर जब Surya grahan पड़ता हो। ग्रहण के दौरान आपको सभी खिड़की दरवाजे बंद कर आराम करना चाहिए। ऐसे में ग्रहण के दर्शन तो भूल कर भी मत करना। अगर आप इस नियम का पालन नहीं करते तो आपके बच्चे को शारीरिक दोष हो सकता है। यहाँ तक कि बुरी दृष्टि पड़ने के कारण आपका होने वाला बच्चा किन्नर पैदा हो सकता है या फिर बिगड़ैल भी पैदा हो सकता है। ग्रहण खत्म होने के बाद गर्भवती महिला को नहाना आवश्यक हो जाता है, नहीं तो शिशु को त्वचा संबंधित रोग लग सकते हैं। ग्रहण के नकारात्मक प्रभाव से बचने के लिए गर्भवती महिला को तुलसी का पत्ता जीभ पर रखकर हनुमान चालीसा और दुर्गा स्तुति का पाठ करना चाहिए।
दोस्तों, पति पत्नी सूर्य ग्रहण के दौरान ये गलती कभी मत करना, शास्त्रों का अपमान माना जाता है। सूर्य ग्रहण के दौरान अगर आप शारीरिक संबंध बनाते हैं तो यकीनन शास्त्र के अनुसार आपकी होने वाली संतान किन्नर पैदा हो सकती है। आपका होने वाला शिशु किसी बीमारी से ग्रस्त हो सकता है या आपका शिशु बिगड़ैल पैदा हो सकता है। शास्त्रों के अनुसार ग्रहण के दौरान संबंध स्थापित करने से नरक में भी स्थान नहीं मिलता। इस समय आपको एक दूसरे से दूर रहना चाहिए। ग्रहण के दौरान यदि आप ऐसा पाप करते हैं तो आपके ऊपर अब तक के सबसे बुरे प्रभाव पड़ेंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति अस्थायी रूप से बिगड़ जाएगी। आपके सभी ग्रह बिगड़ सकते हैं, आपकी कुंडली में भारी दोष लग सकते हैं, इसीलिए सावधान रहें। दोस्तों, ग्रहण के दौरान हमें ईश्वर को याद करना चाहिए। आप किसे मानते हैं एक बार कमेंट बॉक्स में उनका नाम जरूर लिखें। ईश्वर आपकी हर पुकार को पूरा करे और आपको सभी संकटों से बचाए। दोस्तों, जानकारी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है।